अब तक हमने जितने भी भैरवी मंदिरों की स्थापना की है, ये वाला उनसे थोड़ा अलग है हमने तीसरे नेत्र को बहुत ज़ादा तीवर बनाया है देवी के यहां के रूप का जुकाव मुक्ति की और आगे बढ़ने की और जादा है ना के सिर्फ भौते खुशाली की और पिछले 12 से 1500 सालों में देवी का ऐसा रूप बहुत ही दुरलब है जो की मरकरिया पारे पराधारित हो देवों के रूप हैं ऐसे लिंग हैं जो की मरकरिया पारे पराधारित हैं इस तरह के मूलभूत तत्मों के मंदिर भी हैं पर देवी का ऐसा कोई रूप नहीं है ऐसा रूप जिसका आधार मरकरी का हो तो ये एक अनोखा पहलू है इस मरकरी को जिस तरह से जमाया गया है ये आसानी से 3600 से 40 या 45 या शायद 4800 साल तक बना रहेगा और ये पिछले तीन महिने से जादा समय से एक विशेश प्रक्रिया से एक बेहत तीवर प्रक्रिया से गुजर रही है और इसमें मुख्य रूप से मैं खुद और भारत और नेपाल की को जिवा महिलाओं ने इसको संभव बनाने के लिए इसमें हिस्सा लिया है इन पर बहुत काम किया गया है जैसी ये अभी हैं इन्हें यहां तक लाने में बहुत काम हुआ है एक और पहलू है ये कलश पांच कलश उपर हैं तीन ठीक यहां हैं एक बिलकुल ठीक देवी के उपर है और एक सामने बाहरी मंडप में है तो इन तीनों को हम जमी हुई मरकरी आप बारे से उर्जानवित करेंगे ये एक ऐसा पहलू है जो बाकी भैरवी रूपों से जने हमने इस्थापित किया है उनसे थोड़ा अलग है यानि कि हमने तीसरे नेत्र को बहुत ज़ादा शक्तिशाली बनाया है तो देवी के इस रूप में करुणा से ज़ादा तीवरता है मेरा ख्याल है यहाँ नेपाल में आप लोग प्रेम और करुणा में थोड़ा ज़ादा ही गोते लगा रहे हैं तो मुझे लगा आपको थोड़ी तीवरता की ज़रूरत है जो आपको प्रज्वलित कर दे तो यह चलेगा ना आप नेपाली लोगों को देवी के इस रूप का जुकाओ मुक्ति की और आगे बढ़ने की और ज़ादा है ना कि सिर्फ भाते खुशाली की और इस रूप को इसी मकसद के लिए बनाया गया है देवी का मकसद आपको जीवन के प्रतिसम्वेदनशील बनाना है ना कि समाजिक विचार धाराओं या फिलोसफी या शास्त्रों के प्रतिसम्वेदनशील बना नहीं जीवन के प्रतिसम्वेदनशील बना शिवा भरणं घोररूपं पंचा इंद्रियतारकं शिवा भरणं घोररूपं पंचा इंद्रियतारकं नित्यम जाग्रस्थिते निष्टम नागनागम आश्रये हम ताकि आप अपने अस्तित्व का महत्व जान पाएं ना कि उसका जवाब करते हैं या नहीं करते सिर्फ अपने अस्तित्व का महत्व हर इंसान को इसका अनुभाव होना चाहिए क्योंकि ये सौभाग्य सिर्फ एक इंसान के पास होता है आपको इसका उप्योग करना ही चाहिए ये अनुभाव अद्भुत था शब्दों में बयान नहीं किया जासा मैंने ऐसा अनुभाव जीवन में पहले कभी नहीं किया है देवी ने मुझे एक नया जीवन दिया सुने में जो भी आप से कहने है मैंने वाला हूँ यहां मैंने अभी किसी से कहा नहीं है क्योंकि एक स्विकार करने का दिने इसले में बता रहा हूँ एक वज़े क्यों मैंने ये सुचा कि देवी को यहां नेपाल में आना ही चाहिए वो ये कि आपके यहां जो कुछ अद्भुत मंदिर हैं पर जब मैंने देखा कि उन्हें किस तरह से रखा जाता है और किस तरह उनको अप्रोच किया जाता है मेरे आंसु आ गए ये उपकरण भव्य हैं और इतने प्रारमधिक तरीकों से इस्तिमाल किये जा रहे हैं तो मैंने सोचा कि भैर्वी को एक प्रेरणा के स्त्रोत के रूप में यहां आना चाहिए मुझे उम्मीद है कि आप लोग इस अद्भुदेश में और कई चीज़ों को पुनरजीवित करेंगे मैं ये देखना चाहता हूँ कि नेपाल की युवा पिढ़ी और खास्त और से युवा महिलाएं इस आयाम का उप्योग करें और अगर आप इसका उप्योग करना जानते हैं तो देवी आपके लिए उन संभावनाओं को खोल देगी जिनके आपने कल्पना भी नहीं कियोगी भैरवी वो हैं कि अगर आप इनका उप्योग कर पाएं तो जीवन के हर पल को उमंग से भरा और अद्भुत बनाना एक जीती जाक्ती संभावना होगी भैरवी को अपने दिलों में ले जाई और अपने भीतर देवी को खिलने दीजे झाल